कौन बोलता है? ये तो आप बोल रहे हैं।
बहन जी, प्रियंका गांधी ने 40 परसेंट टिकट महिलाओं को दी है, क्या आप इस तरीके से कुछ?
उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव को लेकर के सभी दलों में तानातानी देखी जा रही है। ऐसे में माना जा रहा है कि कौन सा दल सबसे पहले विधानसभा में प्रत्याशियों के नामों की घोषणा करेगा। सबसे पहले बहुजन समाजवादी पार्टी ने आगरा की नौ में से पाँच विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। एत्मादपुर, फतेहाबाद दक्षिण के बाद बसपा ने छावनी विधानसभा सीट पर अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया है। बसपा जिलाध्यक्ष विक्रम सिंह के अनुसार एत्मादपुर से सर्वेश बघेल, फतेहाबाद से शैलू जादौन, दक्षिण से रवि भारद्वाज ने नामों की घोषणा हो गई है। वही माना जा रहा है छावनी विधानसभा सीट से भारतेंदु अरुण को अपना प्रत्याशी बनाया है। उनका कहना है कि आगरा ग्रामीण, फतेहपुर सीकरी, खेरागढ़ और बाह सीट पर पार्टी जल्द ही अपने प्रत्याशियों को मैदान में उतारेगी। Mayawati के मां का निधन हो गया है। Mayawati वहां इन दिनों व्यस्त हैं, इसलिए माना जा रहा है कि अभी थोड़ी सी गति इसमें ढीली पड़ेगी। वहीं बसपा ने कानपुर देहात की दो विधानसभा सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। रनिया से विनोद पाल मैदान में उतरेंगे तो भोगनीपुर से ब्राह्मण पर दांव लगाया गया है। यहां से संतोष त्रिपाठी उम्मीदवार बनाए गए हैं। बारह में कार्यकर्ता सम्मेलन में 22 नवंबर को प्रत्याशी का अधिकृत ऐलान भी कर दिया जाएगा। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में Mayawati की तरफ से तमाम उन सीटों पर नजर बनाई जा रही है जहां पर बसपा चुनाव जीत सकती है। वहीं रसूलाबाद सुरक्षित सीट से प्रत्याशी तय कर लिया गया है। यहां रिटायर्ड दरोगा के बेटे के नाम पर नेतृत्व रजामंद हुआ है। इसका भी पखवाड़े भीतर ऐलान हो जाएगा। जोनल कोऑर्डिनेटर नौशाद अली के नेतृत्व में कन्नौज में हुई बैठक में मंडल की सीटों पर जीत दर्ज करने की रणनीति बनाई गई है। वर्ष 2007 में भी नौशाद मंडल कोऑर्डिनेटर थे और के के गौतम की अगुवाई में बसपा ने कई सीटों पर जीत हासिल की थी। इसी फार्मूले को आगे बढ़ाते हुए बसपा इस बार भी आगे बढ़ रही है। इससे पहले बहुजन समाजवादी पार्टी ने कानपुर जिले की किदवई नगर विधानसभा सीट से प्रत्याशी का ऐलान कर दिया था। इस सीट पर बसपा ने मोहन मिश्र को प्रत्याशी बनाया है। गोविंद नगर विधानसभा क्षेत्र के प्रत्याशी का नाम भी फाइनल हो गया है। किदवई नगर, गोविंद नगर के प्रत्याशियों के चयन के बाद बसपा ने छावनी, सीसामऊ, आर्यनगर और महाराजपुर विधानसभा के प्रत्याशियों का चयन शुरू कर दिया है। हर सीट पर दो दो तीन तीन दावेदार हैं। इन सीटों के प्रत्याशियों का भी चयन 20 नवंबर तक हो जाएगा। इसके बाद नाम का ऐलान होगा। कैंट और राजनगर की सीट पर बसपा प्रत्याशी चयन में हर समीकरण पर ध्यान दे रही है।
मुख्य जोनल कोऑर्डिनेटर नौशाद अली की एक टीम पिछले कई दिनों से बची सीटों पर प्रत्याशियों के चयन में लगी हुई है। माना जा रहा है कि आगरा की पांच विधानसभा सीटों पर नामों की घोषणा के बाद सभी दलों में बेचैनी बढ़ गई है। भाजपा, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी भी जल्द ही अपने प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर सकती है। लेकिन विधानसभा चुनाव को देखते हुए माना जा रहा है कि बसपा ने पांच सीटों पर अपने प्रत्याशियों के नामों की घोषणा करके यह बता दिया है कि बसपा लड़ाई में टिकना चाहती है। नौ विधानसभा सीटें हैं आगरा की, जिसमें से बसपा के पास एक भी इस समय नहीं है और बसपा की शुरुआती लड़ाई यही रही है कि बसपा कम से कम आगरा में मजबूत हुआ करती थी। Mayawati ने इन नामों की घोषणा करके सभी को चौंका दिया है। आने वाले दिनों में कई और नामों की घोषणा हो सकती है। आप देख रहे हैं Poll Talk. धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।